Hello students, welcome to Savita English Classes. We are going to do our poem Garden Snake. Garden Snake देखो बेटा, स्नेक है, स्नेक के आगे लगाया है कि गार्डन मीन्स गार्डन में रहने वाला स्नेक, ऐसा स्नेक जो गार्डन में रहता है, फॉरेस्ट में नहीं रहता है। जो गार्डन में स्नेक रहते हैं बेटा वो मोस्टली इंसेक्ट्स खाते हैं और वो ज़्यादा पॉइजनियस नहीं होते, वो ज़्यादा हार्मफुल नहीं होते, ऐसा लोगों का मानना है। हैव यू एवर सीन, कि आपने कभी यहाँ पर देखा है? अब जो हमारे राइटर हैं वो पहले हमसे क्वेश्चन पूछते हैं, हैं मोरियल एल सोने हमारे राइटर हैं और वो हमसे क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि have you ever seen a, क्या आपने कभी देखा है स्नेक को फाइटिंग करते हुए मैंगूज के साथ, और गेटिंग इनटू ए होल, और एक होल में जाते हुए, और स्विमिंग इन द रिवर, नदी में तैरते हुए। एवरीवन, हर कोई, ऑलमोस्ट एवरीवन, हर कोई बिलीव्स दैट, विश्वास करते हैं कि स्नेक्स आर डेंजरस, स्नेक जो हैं वो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक होते हैं। सम आर और मोस्ट आर नॉट, कुछ ज़्यादा खतरनाक होते हैं, कुछ न, कुछ खतरनाक नहीं होते हैं। Read this poem on a harmless garden snake. ये पोएम पढ़ते हैं हम एक ऐसे स्नेक के बारे में जो हार्मलेस है, जो हमें नुकसान नहीं पहुंचाता है। आई सॉ ए स्नेक, मैंने एक स्नेक को देखा, मैंने एक और कहाँ देखा, एंड रन अवे, और भाग गया। अब जो राइटर है उसके जो यहाँ पर खुद जो राइटर का पर्सनल एक्सपीरियंस है वो कहते हैं कि मैंने एक स्नेक को देखा और मैं भाग गया। अब जो यहाँ हमारे कवि हैं, पोएट हैं, वो बार बार मीन्स मोस्टली जो पोएम्स हैं वो सेल्फ एक्सपीरियंस हैं बेटा। सम स्नेक्स आर डेंजरस, कुछ स्नेक जो हैं, सांप जो हैं वो ख़तरनाक हैं। दे से वो कहते हैं, वो कौन कहते हैं, लोग कहते हैं, लोगों का मानना है कि कुछ सांप खतरनाक होते हैं। और मैंने सांप को कहाँ देखा, स्नेक को गार्डन में देखा और मैं भाग गया। बट मदर सेज, लेकिन मेरी माँ कहती है कि दैट काइंड इज़ गुड, ये जो हमारा गार्डन स्नेक है that is a good kind of a snake है। And eats up insects and, और ये जो हमारा स्नेक है ये तो हमारा क्या खाता है, इंसेक्ट्स को खाता है ओनली, और मीन्स फॉर फूड, खाने में ये इंसेक्ट्स को खाता है और किसी चीज़ों को नहीं खाता है। So when he wiggle in the grass, और वो विगल करता है, मूव करता है बेटा, इधर उधर हिलते हुए मूव करते हुए ग्रास में जाता है। And I will stand aside, तो मैं एक साइड खड़ा हो गया, एंड वॉच हिम पास, और उसको देखा गुजरते हुए, वहाँ से मैंने उसको देखा।
एंड टेल माई सेल्फ, और मैंने खुद से ही कहा, क्या कहा, देर इज़ नो मिस्टेक, कि यहाँ पर कुछ भी गलत नहीं है, कुछ भी गलत नहीं है। राइटर कैसे मतलब उसको विश्वास हो जाता है, पहले देखो वो देखते ही सांप को भाग जाता है। इट मीन्स उसके माइंड में क्या है बेटा, फियर फैक्टर है स्नेक के रिगार्डिंग, कि वो सांप से बहुत ज़्यादा डरता है। और अपनी मदर के उसने जब मदर ने उसको बताया कि ये इंसेक्ट खाता है और ये ज़्यादा डेंजरस नहीं है, तो वो साइड में खड़े होकर जो है स्टैंड साइड वो उसको इंजॉय करता है, देखता है। इट मीन्स इस समय जो है हमारे पोइट के माइंड में जो फियर था वो कम हो गया है और कहता है कि देर इज़ नो मिस्टेक, कि अब यहाँ कुछ भी गलत नहीं है। इट मीन्स स्नेक जो है वो डेंजरस नहीं है। इट इज़ जस्ट, ये तो सिर्फ एक हार्मलेस, नुकसान ना पहुँचाने वाला, हार्म होता है बेटा नुकसान, हार्मलेस जो नुकसान ना पहुँचाए ऐसा Garden Snake है। Muriel Al Sone is our poet, ये हमारे कवि हैं। Now English explanation for this poem. Listen it carefully. Uh, from the very starting, line to line I will explain in English now. The young child sees a snake and runs away, thinking the snake to be dangerous. His mother, however, tells that only some kinds of snakes are dangerous. They eat nothing but insects. Therefore, the, the narrator gives up being afraid of snakes. Rather, he would stand aside and see the snake wiggle in the grass. Every time the narrator sees snake in the garden, and he would think it just a harmless garden snake. It means, beta, after this observation, now he is confirmed that the, this snake is a not harmful, and now he is going to enjoy the scene of uh, our snake in the. One more thing I want to discuss with you in this poem, like beta observe rhyming words. Rhyming words you know already: away, say, good, food, grass, pass, mistake, snake. तो यहाँ पे बेटा जब राइमिंग वर्ड्स होते हैं पोएम के अंदर तो उनकी राइमिंग स्कीम बनाई जाती है और अकॉर्डिंग टू साउंड सिंबल उनको अल्फ़ाबेट्स नेम दिए जाते हैं। देखो सबसे पहले जो साउंड क्रिएट होती है बेटा उसको हम ए नेम देते हैं, सेकंड साउंड जो होती है बी देते हैं, फिर सी, जितनी भी साउंड्स होती हैं उनको हम इस तरह से नेम देते हैं और सेम साउंड को हम सेम अल्फ़ाबेट से जो है डिनोट करते हैं। फर्स्ट जो हमारी साउंड है बेटा अवे और से, वे, ए, ए वाई, ए वाई। तो सेम साउंड है बेटा, तो इस साउंड को हम नेम देते हैं ए, और यहाँ भी इस साउंड को हम क्या नेम देंगे, A, because sound is same. Second जो है बेटा गुड, ड, ड साउंड आ गई हमारी, डिफरेंट साउंड आ गई, इससे डिफरेंट हो गई, it means हम सेकंड अल्फ़ाबेट को सिलेक्ट करेंगे। तो ये हमारी कौन सी साउंड हो गई बेटा, गु-, good and food, B, B जो है वो राइमिंग स्कीम के अकॉर्डिंग हमने इसको नाम दी, नेम दिया है ए ए बी बी। अब सेक-, नेक्स्ट जो साउंड है बेटा ग्रास, पास, स साउंड है। अब यहाँ हमारी ऑलरेडी से साउंड नहीं आई है, अगर से साउंड पहले आई है तो उसी अल्फ़ाबेट को हम रिपीट करेंगे। अब ये जो साउंड है हमारी डिफरेंट साउंड है, then we will take one more alphabet C and C, mistake क साउंड, स्नेक एंड मिस्टेक, तो डी एंड डी। तो हमारी राइमिंग स्कीम क्या हो जाती है बेटा कि अब मान लो आपके पास मैं पोएम का स्टेंजा आपको दे देती हूँ, यहाँ से उठा के ये पोएम मैंने आपको दे दी, यहाँ से मैंने क्वेश्चन बनाया कि what is the name of the poem and what is the name of the writer and what is the rhyming scheme. Name, poem का नेम आप याद करेंगे, Garden Snake है, हमारे राइटर कौन हैं, मुरियल एल सोने हैं। सेकंड क्वेश्चन आपका हो गया। थर्ड क्वेश्चन आपको मैं दे दूं कि आप इसकी राइमिंग स्कीम बताएं। तो राइमिंग स्कीम आपको लगेगा कि राइमिंग स्कीम क्या होती है। देखो राइमिंग वर्ड्स आपको पता है, बट राइमिंग स्कीम को कैसे बनाया जाता है बेटा, सेम साउंड को हम जो है सेम सिंबल से डिनोट करते हैं। तो ये अब हमारी जो, उम, राइमिंग स्कीम हो गई है बेटा, वो इसकी क्या हो गई है, A A B B C C D D. अब राइमिंग स्कीम क्या हो गई है बेटा, फोर फोर लाइंस को अगर हम लें, A A B B C C D D, ये हमारी जो है राइमिंग स्कीम हो गई है। फोर की हमारी क्या हो गई है, फोर लाइंस की A A B B. Next four line की राइमिंग स्कीम क्या हो गई है, C C D D. I hope you understood this. Now you read this poem. Thank you.